JTC Holidays प्रस्तुत करता है Krabi virtual tour. Railay beach चार समुद्र तटों का एक सुंदर समामेलन है जो चूना पत्थर की चट्टानों, विदेशी रिजॉर्ट्स, एक लेगून और टोनसाई बीच जैसे अद्वितीय आकर्षण प्रदान करता है। कोह पोडा का छोटा लेकिन खूबसूरत द्वीप अपनी सुरम्य सेटिंग्स के लिए प्रसिद्ध है। एक खूबसूरत और प्राकृतिक क्रिस्टल लेगून में एक कायाकल्प तैरने के लिए जाएं, जिसे एमरल्ड पूल के नाम से जाना जाता है। म्यू कोह होंग एक अकेला द्वीप नहीं है, बल्कि चूना पत्थर के द्वीपों का एक समूह है जिसमें लाओ रियाम पक्का, लाओ या साका लाओ ला डिंग जैसे लोकप्रिय द्वीप शामिल हैं। जिस तरह की जगह कुछ प्रयासों की मांग करती है और फिर बदले में आपको सुंदर जगहों के साथ पुरस्कृत करती है, टाइगर गुफा मंदिर क्राबी में एक सम्मानित बौद्ध मंदिर है। को फीफी, छह द्वीपों का एक छोटा द्वीप समूह क्राबी में सबसे सुंदर और व्यापक रूप से लोकप्रिय पर्यटन स्थल है। क्राबी के आसपास के सबसे प्रसिद्ध अपतटीय द्वीपों में से एक, इस आश्चर्यजनक द्वीप को टब द्वीप, कोह टैप या कोहथाप के नाम से भी जाना जाता है। क्राबी के गर्म झरनों में डुबकी लगाना सबसे रोमांचक और कायाकल्प करने वाला अनुभव माना जा सकता है। क्राबी में असामान्य पर्यटन स्थलों की सूची में अगला एओ लुक मैंग्रोव है, जिसे कश्ती के साथ देखा जा सकता है। उत्तरी तरफ क्लोंग दाओ से और दक्षिणी पर बांस की खाड़ी से फैला कोह लांता शायद थाईलैंड में सबसे पसंदीदा समुद्र तटों में से एक है। क्राबी में प्रकृति के साथ एक अंतरंग अनुभव का आनंद लेने के कई तरीके हैं और टैब का खैंग नाक में ट्रैकिंग उनमें से एक है। क्राबी हाथी अभयारण्य क्राबी शहर से लगभग 40 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और यह कई बचाए गए हाथियों का घर है। अपने अनुभवों की पुस्तक में एक नया अध्याय जोड़ें और इस प्राकृतिक पार्क की यात्रा करें जो क्राबी में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक है। पोडा और टुप द्वीपों के दक्षिणी भाग के आधार पर काई द्वीप को पोडानुक द्वीप या हुआ खावन द्वीप के नाम से भी जाना जाता है। फ्रा नांग बीच एओ नांग बीच और क्राबी के बीच में स्थित है जो अपने प्रवाल भित्तियों, गुफाओं और साफ पानी से घिरी चट्टानों के लिए प्रसिद्ध है। फीफी व्यू पॉइंट क्राबी में आपको मिलने वाले सबसे पुरस्कृत लंबी पैदल यात्रा ट्रेल्स में से एक, इस साहसिक कार्य का अपना विशेष आकर्षण है। क्राबी प्रांत की भव्यता इसके प्राचीन समुद्र तटों और उष्णकटिबंधीय जंगलों से परे है और द मड क्रैब स्कल्पचर इसका प्रमाण है।
क्राबी द्वीप अपनी प्राकृतिक सुंदरता, तटरेखाओं पर हरी भरी वनस्पतियों के लिए अपनी पहचान प्राप्त कर रहा है। एओ फ्रानांग बीच तैराकी और स्नॉर्कलिंग के लिए एक उत्कृष्ट स्थान है, लेकिन मुख्य आकर्षण एक चूना पत्थर की चट्टान के अंदर एक गुफा है जिसमें एक मंदिर है। फीफी द्वीपों के सबसे दूरस्थ हिस्सों में से एक, मॉस्किटो आइलैंड अलग अलग द्वीपों में से एक है जिसमें चूना पत्थर चट्टान है जो लगभग 700 मीटर ऊंचाई पर है। यदि आप सुस्त सप्ताहांत से नफरत करते हैं, तो क्राबी वीकेंड नाइट मार्केट वह जगह है जहां आप क्राबिक में बिल्कुल प्यार करने जा रहे हैं। वास्तव में एक स्वर्गीय दृश्य, मंकी बीच अपने प्राकृतिक वैभव, स्नॉर्कलिंग स्पॉट और निश्चित रूप से इसके निवासियों के कारण पर्यटकों के बीच एक महान प्रसिद्धि प्राप्त करता है। ड्रैगन क्रेस्ट क्राबी के सबसे प्रसिद्ध स्थलों में से एक है। इसके शिखर से आप क्राबी प्रांत का मनमोहक दृश्य देख सकते हैं। थान बोक खोरानी नेशनल पार्क एक इकोटूरिज्म साइट है जो प्रकृति की पगडंडियों, हरे भरे मैंग्रोव वन, प्राचीन झरनों और प्राणपोषक गुफाओं का घर है। फोंग नगा खाड़ी के मध्य में स्थित को याओ नोई द्वीप को अक्सर छोटा लंबा द्वीप कहा जाता है। यदि आप थाईलैंड में आध्यात्मिक अनुभव की तलाश में हैं, तो वॉट थाम सुआ एक ऐसी जगह है जहां आपको अवश्य जाना चाहिए। अपनी प्राकृतिक सुंदरता और क्रिस्टल साफ पानी के लिए लोकप्रिय है जो स्नॉर्कलिंग और तैराकी का अनुभव करने के लिए उपयुक्त है। सुरम्य समुद्र तट, बावन द्वीपों का अनदेखा स्वर्ग, सुखद मौसम और एकांत स्थान एक बड़ा द्वीप है जिसे कोह लांता याई कहा जाता है। इस क्षेत्र में लोह समाह खाड़ी के रूप में आश्चर्यजनक रूप से सुंदर बहुत अधिक स्थान नहीं है, और यही कारण है कि आपको इस स्थान को अभी अपनी बाल्टी सूची में जोड़ने की सलाह दी जाती है। सबसे प्रतिष्ठित बौद्ध मंदिरों में से एक जिसे आपको अपने दौरे पर नहीं छोड़ना चाहिए, क्राबी में देखने के लिए वॉट केव कोरावरम बेहतरीन जगहों में से एक है। फीफी द्वीप के दक्षिण में लगभग एक किलोमीटर की दूरी पर स्थित बिदानाई बिदानोक का चूना पत्थर भाई द्वीप है। क्राबी टाउन के पास कुछ शांतिपूर्ण समय बिताने के लिए एक आदर्श प्रवेश द्वार क्लोग मुआंग बीच है, जो मनोरम दृश्यों और शांत वातावरण के साथ अपनी रमणीय सेटिंग के लिए जाना जाता है।
क्राबी टाउन के करीब और अपने पर्यटन की चर्चा से दूर स्थित नोपर थारा बीच आपके लिए एक आदर्श विकल्प है यदि यह शांति है जिसे आप ढूंढ रहे हैं। होंग आइलैंड एक मनोरम स्थान है, जिसमें कोह लेगून के साथ प्रवाल भित्तियों, समुद्री गुफाओं और एकांत समुद्र तटों के साथ चार विदेशी द्वीप हैं। पर्यटकों की भीड़ से छिपा, दक्षिणी थाईलैंड में तट से दूर, ट्रांग द्वीप समूह और कोहे द्वीप का छिपा हुआ खजाना है। पर्यटकों की भीड़ से छिपा, दक्षिणी थाईलैंड में तट से दूर, ट्रांग द्वीप समूह और कोहे द्वीप का छिपा हुआ खजाना है। फाई द्वीप या खोफाई द्वीप श्रृंखला का सबसे बड़ा हिस्सा है जिसमें कोह मैन विचाई, कोह लुआम नोई, को लुआम और कोह क्लुंग बदन शामिल हैं। को लांता में उष्णकटिबंधीय वर्षावन के हरे भरे बरामदे के बीच में छिपा एक विस्मयकारी दृश्य, खलोंग चक जलप्रपात एक ऐसी जगह है जिसे आपको अपने क्राबी दौरे पर नहीं छोड़ना चाहिए। आश्चर्यजनक मौन, आकर्षक माहौल, शांतिपूर्ण वातावरण, छायादार वातावरण के लिए सबसे अच्छे स्थानों में से एक है सुंदर पाकबिया द्वीप, जो होंग द्वीप के पास स्थित है। बिदानोक द्वीप यह एक ऐसी जगह है जहां सभी स्तरों पर गोताखोरी की जा सकती है और यह उन सभी लोगों के लिए शानदार मनोरंजन प्रदान करता है जो इसे करते हैं। कोह लांता में एक ऑफबीट पर्यटन स्थल के रूप में सेवा करने वाली इस गहरी गुफा की खोज करके क्राबी में अपने अनुभवों के संग्रह में कुछ अलग जोड़ें। माना जाता है कि आवास के जीवाश्म लाखों साल पहले के हैं। फॉसिल शेल कब्रिस्तान एक पुरातन शेल कब्रिस्तान है जो क्राबी टाउन से बहुत दूर स्थित नहीं है। क्राबी पर्यटकों के लिए अद्वितीय अनुभवों का खजाना है और इस हाथी शिविर में हाथियों के साथ कुछ गुणवत्तापूर्ण समय बिताना उन अनुभवों में से एक है। आओ नांग बीच एओ नांग क्षेत्र का मुख्य समुद्र तट है, जो अपने प्राचीन पानी और जीवंत यात्रा नौकाओं के लिए जाना जाता है। खाओ खानाप नाम की दो चूना पत्थर की चोटियां निश्चित रूप से देखने लायक हैं। क्राबी नदी के किनारे स्थित चोटियां क्षेत्र के प्रवेश द्वार के रूप में अगल-बगल बैठती हैं। माया बे सबसे प्रसिद्ध लियोनार्डो डी कैप्रियो अभिनीत प्रसिद्ध फिल्म में अपनी विशेषता के लिए जाना जाता है, जहां वे एक स्वर्ग जैसे द्वीप से बच जाते हैं। यह निश्चित रूप से स्वर्ग है। मूंगा और साफ पानी से घिरा, घने जंगलों वाला कोहाई ट्रांग द्वीपों में सबसे विकसित है।
JTC holidays private limited, Rajkot. Contact nine six eight seven eight nine five thousand या नौ दो दो सात छः शून्य शून्य आठ नौ शून्य।